Namaste and welcome to SpiceAroma.in where food is love and religion. हम सब को street food कितना delicious और tempting लगता है. तो क्यों ना आज उसी street food को हम अपने kitchen में लेकर चले और बनाए ज्यादा tasty और ज्यादा healthy. तो करते हैं अपने कॉलकता famous club kachori और आलू की सबजी की तयारी. और देखते हैं इसके ingredients. क्लप kachori बनाने के लिए हमें चाहिए आटा दो कप, मैदा दो कप, मोटी सूजी तीन चाथाई कप, उड़त दाल का आटा एक कप, मोयन के लिए तेल तीन से चाथ टेबल स्पून, लाल मिच पाउडर एक टेबल स्पून, कलोंजी हाफ टीस्पून, सॉफ पाउडर एक आटा दरुसार आलू की सबसी बनाने के लिए हमें चाहिए, मोटे कटे आलू, साथ से आट, पंच पोरन, एक चाथाई टीस्पून, टेजपता, दो से टील, लाल मिच पाउडर, एक टेबल स्पून, धनिया पाउडर, तेर टेबल स्पून, कश्मीरी लाल मिच पाउडर, सबसे पहले हम अपनी कचोरे की आटे की तैयारी करेंगे तो उसके लिए एक बड़े से बाउल के अंदर हम डालेंगे मैदा मैदे के बाद हम डालेंगे गेही के आटे को तो मैदा और आटा दोनों इक्नी पॉनिटिल में है और फिर हम डालेंगे सूजी फिर हम इसमें डालेंगे नमक, मैंने यहाँ पर करीब एक से डे टेबल स्कूल नमक डाला है आप अपनी स्वाब की अनुसार नमक डाल सकते हैं और फिर मैं इसे सूखा ही यानी ड्राइ ही मिक्स कर लूँगी सारे इंड्रीडियन्स को अच्छे से मिक्स करने के बाद हम बीच में गठा कर देंगे और इसमें डालेंगे हम तेल तो करीब मैंने यहां पर 3 टेबल स्कून तेल डाला है और फिर मैं इसे अच्छे से अपने हाथों से मिक्स कर लूँगी आटे को तेल के साथ अच्छे से मिक्स करने के बाद हम अपने हाथेलियों के बीच में इसे दबा कर देखेंगे अगर यह दो फॉर्म हो रहा है तो तेल परफेक्ट कॉंटिटी में है अगर नहीं तो आप एक टेबल स्कून तेल और डालकर इसे मिक्स कर लें अब हम इसमें धीरे-धीरे करके पानी डालेंगे और आटा तयार कर लेंगे तो हमें इसे ना ज्यादा कड़ा और ना ही ज्यादा सॉफ्ट आटा लगाना है हम जैसे अपने घर में पूरियों का आटा लगाते हैं जो हलका कड़ा रहता है उस टाइप में इसका आटा तयार कर लेंगे हम आटा अब अच्छे से तयार हो चुका है तो अब हम इसके उपर डालेंगे करीब एक टेबल स्पून तेल तो चारो तरफ फैलाते हुए डाग देंगे हम इसके उपर और फिर इसे अच्छे से ग्रीस कर देंगे और फिर इसे ढग देंगे करीब 15-20 मिनिट के लिए अपने कलब कचोरी की फिलिंग को बनाने के लिए अब हम एक पाउल के अंदर डालेंगे घुड़ा ताल का आटा उसके अंदर अब हम डालेंगे नमक यहाँ पर करीब 15-20 इसको नमक डाला है मैंने आम अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं फिर हम इसमें डालेंगे कलोंजी लाल मिच पाउडर सॉफ पाउडर हीन और गरम मसाला और अब इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम अपने फिलिंग को अच्छे से त्यार करने के लिए इसमें थोड़ा-थोड़ा करते पानी डालेंगे तो करीब दो टेबल स्पून पानी डाला मैंने शुरुआत में अब फिर इसमें मिक्स किया फिर मैं थोड़ा पानी दूँगी और मिक्स करूँगी तो दीरे-दीरे करके मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डालती जाऊंगी इसके अदर और एक टाइट डो तयार करूँगी इसका ये देखें ये हल्का टाइट हुने आ गया है तो अब मैं इसमें करीब 3-4 डेबल स्पून पानी डाल रही हूँ और फिर इसे अच्छे से आटे के तरह कड़ा उसान लूँगी यानि लगा लूँगी और ये कड़ा रहेगा तो आपको थोड़ी मैंनत करनी पड़ेगी इसके लिए लेकिन पानी आपको कम कॉंटिटी में ही डालना है इसके अंदर और आटा लगा लेना है कड़ा आटा इस तरह से ये डो तैयार हो गया हमारा फिलिंग का और अब हम इसे ढखकर साइड में रख देंगे और अपनी आलू की सबसी की तयारी में लग जाएंगे अब हम एक कुकर को मीडियम फ्लेम पे रखेंगे और इसमें डालेंगे करीब 3-4 टेबल स्पून तेल और फिर जब तेल गरम हो जाए तब हम इसमें डालेंगे पंच फोरन पंच फोरन के बाद हम डालेंगे तेज पत्ते तेल के अंदर और फिर हम इसमें डालेंगे हींग और इन सारी चीजों को अच्छे से करीब एक से दो मिनट के लिए मीडियम आच पे ही भुन लेंगे इन सारी चीजों को अच्छे से भुनने के बाद हम इसमें डालेंगे चौप कीवी अद्रक और चौप कीवी हरी मिर्च और इसे भी करीब एक मिनिट तक हम लाल हो जाने तक भुन लेंगे इन सारी चीजों के भुन जाने के बाद हम करीब दो-चार पीसिस या दो मुठी करीब आलू चौप किये वे तेल के अंदर डाल देंगे और फिर हम इसे मिक्स कर देंगे तेल के साथ ताकि तेल हमारा थोड़ा ठंडा हो जाए और तेल के अंदर ही हम सारे मसाले डालेंगे तो सबसे पहले मैं डाल रही हूँ धन्या पाउडर फिर में इसमें डालूँगी गरम मसाला हल्दी पाउडर लाल मिर्च पाउडर अब अपनी स्वाद के अनुसार कम या जादा कर सकते हैं लाल मिच पाउडर को और इन सारी चीजों को मैं तेल के अंदर एक से डिएड़ मिनट के लिए भुन लूँगी लो फ्लेम पे मसाले के भुन जाने के बाद हम इसमें अपने बाकी बचेवे आलू डाल देंगे फिर हम इसमें डालेंगे नमक करीब एक टेबल स्पूर नमक डाला है मैंने आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं और फिर मैं इन सारी चीजों को अच्छे से मिक्स कर दूँगी मिक्स करने के बाद मैं इसमें डालूँगी पानी तो यहाँ पे करीब मैं 200-300 ml पानी डाल रही हूँ आपको इतना पानी डालना है कि आपके आलू अच्छे से डूप जाए कुकर के अंदर और इतना ज्यादा नहीं रखना है आपको पानी जैसा कि आप देख सकते हैं कुकर के अंदर पानी डालने के बाद मैं इसमें कश्मीरी लाल मिच पाउडर डाल दूँगी और फिर इसे सारे चीजों को सारे इंग्रीडियन्स को अच्छे से मिक्स कर दूँगी और फिर मैं कुकर का ढखकन लगा दूँगी तो हमें एक सीटी हाई फ्लेम पे लगानी होगी और एक सीटी लो फ्लेम पे लगानी है उसके बाद हम गैस को ओफ कर देंगे कुकर में जब दो सीटी लग जाए तो हम गयास को आफ करके उसका प्रेशर रिलीस होने देंगे कुकर से अब प्रेशर रिलीस हो चुका है तो अब हम अपने कुकर को पोल कर सबसी को चेक कर देंगे मैं यहाँ पे एक आलू को साइड में निकाल कर चेक करूँगी कि हमारी सबसी अच्छे से पकी है की नहीं तो मैं इसे चम्मच से फोड कर देख लूँगी हमारे आलू एकदम परफेक्ली पक चुके है अब हम अपने आलू की सबसी में कुछ आलू को इस तरह से चम्मच से दबा कर पोड लेंगे ताकि हमारी घ्रेवी जो है वो थोड़ी सी ठिक हो जाए और वापस से इसे मिक्स कर देंगे अब हम अपने हांकों के बीच में कसूरी मेथी को रगपकर इस तरह से कृष्च करके सबजी में टाल देंगे अब हम गय्स को लो फ्लेम पे बांट कर देंगे और सबजी को अच् Lad's कर देंगे और करीब एक कप पानी में और डाला है conta हि हमारी फोड़ी पतली अब आ के अंदर अच्छे से चले जाए पांच मिनट हो चुके हैं तो अब हम ग्यास को आफ कर देंगे और अब हम अपने आटे को एक बर स्मूध करने के लिए अपने हातों से इस तरह से दबा दबा कर और इस तरह से मैंने इसे स्लाब पे ले लिया है और इसी तरह मैं इसे पूरा स्मूध कर दूँगी आप जितना इसे इस तरह से मथेंगे उतना ही आपका आटा स्मूध होता जाएगा और आपकी कचोरिया उतनी ही अच्छी बनेगी तो इस तरह से मैं स्मूध करते जा रही हूँ अपने हाथों से और चारो तरफ से इसे घुमाती जा रही हूँ ताकि ये हर एक डिरिक्षिन में उतना ही स्मूध हो और उतना ही सॉफ्ट बने हूँ हमारी कचोरिया अब हम आटे से छोटे छोटे पोर्शन्स तोड़ लेंगे और लोए बना लेंगे तो उसे हाथों के बीच में इस तरह स्मूध करते हुए छोटे छोटे लोए बना लूँगी मैं और जितना हथेली का सेंटर कवर हो जाए उतना बड़ा मैंने लोए रखा है और इसी तरह में आप दूसरे लोए को भी तयार करके साइड में रख लूँगी अब हम अपने फिलिंग के भी इस तरह से छोटी छोटी गोलिया बना कर रख लेंगे तो ये जो गोलिया मैंने बनाई है ये मार्बल साइस की है यानि काच की गोलिया जितनी बड़ी है इसी तरह में बाकी गोलियों को भी तयार करके रख लूँगी अब हम अपनी गोलिय को ले लेए और इसे घूप से गोलियों से बखाते जाएंगे और फिर इस पोल के अंदर हम डालेंगे अपने मार्बल साइस्ट फिलिंग को जो हमने तयार किया था और इसे इस तरह से दबाते हुए आटे को हम उपर उठा लेंगे और अच्छे से द अलते टाइम खुले ना इस तरह से अच्छे से मैंने दबा दिया है यह देखिए और इसे गोल घुमा के यह सील कर दे रहूं अच्छे से और फिर इसे प्रेस कर दोंगी और अपनी हथेले के अंदर इसे वापस से फ्लैट कर दोंगी ताकि मसाला एक्वली हर जगा फैल ज मसाले को इक्वली फैला लेंगे और फिर बेलन से इसे बढ़ा कर लेंगे तो इसे मैं पूड़ी के साइस का रख रही हूँ इसे मैंने बहुत जादा मोटा भी नहीं रखा है तो बहुत जादा पतला भी नहीं रखा है अब हम एक कढ़ाई को हाई फ्लेम पे रखेंगे और उसमें डालेंगे तेल अपनी कचोरियों को तलने के लिए और इसे फिर हम गरम होने देंगे हाई फ्लेम पे ही अब तेल जैसे ही गरम हो जाता है हम अपने कचोरियों को डाल देंगे तो मैं एक बार में दो कचोरी डाल रही हूँ तेल के अंदर और अब हम अपने flame को medium कर देंगे और इन कचोरियों को medium to low flame पे ही दलना है हमें और चमच की सहायता से तेल को आप कचोरी की दूसरे side भी इस तरह से डालते रहें ताकि वो उपर से भी अच्छे से पकता जाए और अब हम इसे पलट लेंगे आपने तेल का ध्यान रखना है कि वो बहुत जादा जरना हो वर्ना आपकी पचोरिया जल सकती है और कच्ची रह सकती है तो आप इसे हर एक side से घुमा घुमा कर यानि पलट पलट कर इस तरह से तल लीजे अच्छे से जब तक ये अच्छी सुहेरे करण की यानि golden brown की नहीं हो जाती है और अब हमारी कचोरिया एकदम प्राई होके golden brown करार की हो चुछी है तो अब हम इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और बाकी कचोरियों को तेल के अंदर डाल देंगे तो अब बारी आती है हमारे street food को kitchen में सर्फ करने की तो हम एक प्लेट में अल्रेडी अपने कचोरियों को लगा चुके हैं और अब उस कटोरी के अंदर मैं डाल रही हूँ अपनी आलू की सबसी को और इसको देख के आपका मन नहीं लगचा है मेरा तो बिलकुल लचा रहा है कि मैं इसे अभी खालू तो आप भी इसे इस संडे जरू ट्राइ कीजे और हम इंतजार करेंगे आपके फीडबैक का और हमारे अगले रेसिपी तक खाईए, खिलाईए, खुश्यां बाटिये